Hello guys, welcome back to UPSC Grip and we had started the chapter Nazism and the Rise of Hitler which is the third chapter of 9th standard NCERTs. NCERTs हमने देखा एक बेसिक सोर्स होती हैं upsc के लिए जिनको पढ़ना बहुत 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 ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। तो हम स्टार्ट कर चुके हैं हमारी UPSC preparations with the very basic NCERTs. So यहाँ पे हमने थर्ड चैप्टर शुरू किया है Nazism and the rise of Hitler, जिसके हम ऑलरेडी दो पार्ट्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज के लेक्चर में हम आगे बढ़ेंगे और आगे के चैप्टर को कवर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हमने देखा था, एक छोटी सी स्टोरी हमने देखी थी जिसमें एक छोटा सा बच्चा होता है हेलमत नाम का, और हमने देखा था कि उसके पेरेंट्स कैसे सुसाइड कर लेते हैं और वो जो एरा था वो हिटलर के बाद के समय में ये सब स्टोरी हुई होती है। Then हमने देखा था वाइमर रिपब्लिक के बारे में कि वाइमर रिपब्लिक कैसे एग्जिस्टेंस में आई, बट हमने ये भी देखा था कि वाइमर रिपब्लिक जो है इसने जर्मनी को एक नई कंट्री, एक डेमोक्रेटिक बना कंट्री बनाने की कोशिश की, जिसकी वजह से लोगों को ये चेंज जो है ये बर्दाश्त नहीं हो पाया और लोगों का ज़्यादा सपोर्ट वाइमर रिपब्लिक को बिल्कुल भी मिल नहीं पाया। लोग जो है वाइमर रिपब्लिक को जर्मनी के सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हारने की एक सोर्स मानते थे, या लोग ऐसा मानते थे कि जर्मनी की जो हार हो गई है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में वो वाइमर रिपब्लिक की वजह से हुई है। हमने ये भी देखा था कि जो इंटरनेशनल पीस ट्रीटी हुई थी उसमें भी जर्मनी को बहुत सारे इल्ज़ाम बर्दाश्त करने पड़े, सहने पड़े, और इन सब का कारण भी लोग जो है वाइमर रिपब्लिक को ही मानते थे। अब हम देखने वाले हैं political radicalism and economic crisis. देखिए जर्मनी में जब वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ था, हमने ये तो देखा कि जर्मनी वर्ल्ड वॉर टू में हार गया था, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के बाद जर्मनी को बहुत सारी चीज़ें फेस करनी पड़ी। और हमारा जो चैप्टर का मेन टॉपिक है हिटलर एंड नाजिज़म। तो जर्मनी में वर्ल्ड वॉर टू के बाद ही जब जर्मनी हार गया था उसके बाद ही हिटलर जो है अस्तित्व में आया, उसके बाद ही हिटलर के बाद ही नाजिज़म की शुरुआत हुई। तो जर्मनी में वर्ल्ड वॉर टू के बाद पॉलिटिकल रेडिकलिज्म कैसे हुआ और इकोनॉमिक क्राइसिस कैसे आया, ये हम देखने की कोशिश करेंगे। पॉलिटिकल रेडिकलिज्म का मतलब होता है पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा चेंज होना। जैसे कि हमने देखा कि world war one, sorry world war two नहीं, वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे हिटलर की सरकार नहीं थी। वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे किसी दूसरे राजा की सरकार थी जिनका नाम भी हमने देखा था विल्हेम टू करके एक किंग हुआ करते थे, उनकी सरकार, उनका शासन चला करता था जर्मनी में। बट जैसे ही वर्ल्ड वॉर वन ख़त्म हुआ, जैसे ही जर्मनी उसमें हार गया, सो, उसके बाद क्या हुआ, जो राजा थे उन्होंने अपनी गद्दी त्याग दी, उन्होंने त्याग पत्र दे दिया और उसके बाद फिर गवर्नमेंट चेंज हो गई। अब विल्हेम टू के बाद जर्मनी में कौन आया था, तो वाइमर रिपब्लिक नाम की एक पॉलिटिकल पार्टी थी जिन्होंने जर्मनी पर अपनी सरकार बनाने की कोशिश की, बट अनफॉर्चुनेटली वाइमर रिपब्लिक को लोगों का ज़्यादा सपोर्ट मिल नहीं पाया, इसीलिए वाइमर रिपब्लिक को भी अपना पद छोड़ना पड़ा। तो यही हम देखेंगे कि वाइमर रिपब्लिक कैसे चली गई और कैसे उसके बाद हिटलर की के आने की शुरुआत हुई। इसी को बोलते हैं पॉलिटिकल रेडिकलिज्म, मतलब किसी भी कंट्री में एक तरह का शासन ना रहना बल्कि गवर्नमेंट बार बार चेंज होना, इसी को बोलते हैं पॉलिटिकल रेडिकलिज्म। पहले हम पढ़ेंगे पॉलिटिकल रेडिकलिज्म और फिर हम पढ़ेंगे इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे में। इकोनॉमिक क्राइसिस मतलब कंट्री की इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा नीचे गिर जाना। अब हमने ये देखा था कि वर्ल्ड वॉर वन की वजह से जर्मनी का काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो चुका था। जो भी एरियाज़ जर्मनी ने जीते थे उन सब एरियाज़ को जर्मनी से वापस छीन लिया गया था। साथ ही वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो इंटरनेशनल पीस ट्रीटी हुई थी उसमें भी जर्मनी पर बहुत सारे इल्ज़ाम लग, लगाए गए। इनफैक्ट जर्मनी को एक बहुत बड़ा कंपेंसेशन भी पे करना पड़ा था बाकी के कंट्रीज़ को। इस वजह से भी जर्मनी जो है उस पर बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस आ चुका था। सो स्टार्ट करते हैं हम हमारा topic with line to line. The birth of the Weimar Republic coincided with the revolutionary uprising of the Spartacist League on the pattern of the Bolshevik Revolution in Russia. अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि रशिया में एक रिवॉल्यूशन हुआ था जिसका नाम है बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन। बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन जब रशिया में हुआ था, ये हम अलग टॉपिक में पढ़ेंगे जब हम रशियन रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, वो वो भी हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के बाद। तो जब यहाँ पे जर्मनी में हिटलर आया था उसी टाइम पे क्या हुआ था, हिटलर के आने के पहले उसी टाइम पे रशिया में बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन हुआ था। बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन के जो थिंकर्स थे वो डेमोक्रेसी से बिल्कुल ही अपोजिट थे। जैसे कि हमने देखा वाइमर रिपब्लिक जो थी ये डेमोक्रेटिक पार्टी थी, ये किस में बिलीव करती थी, ये डेमोक्रेसी में बिलीव करती थी। बट जो बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन के लोग थे ना, बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन की जो पार्टी थी, इन, इन्हें एक अलग पार्टी बना ली थी और उसका नाम इन्होंने क्या रखा था, स्पार्टासिस्ट लीग। तो ये जो स्पार्टासिस्ट लीग वाले लोग थे ये लोग डेमोक्रेसी में बिलीव नहीं करते थे। ये लोग कैसे थे, ये लोग कैपिटलिस्ट लोग थे, बिल्कुल ही ये डेमोक्रेसी में बिलीव नहीं करते थे। अब दो पर्सन्स हैं अगर और दोनों के ही विचार बहुत ही ज़्यादा अलग-अलग है, तो क्या आपको लगता है कि ये दोनों अच्छे फ्रेंड्स बन पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं, बल्कि ये दोनों एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा दुश्मन बन जाएंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे हुई है कि वाइमर रिपब्लिक और ये जो स्पार्टासिस्ट लीग थे ये दोनों भी एक दूसरे के दुश्मन की तरह ट्रीट करने लगे, या फिर पॉलिटिक्स की लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं कि दोनों एक दूसरे के अपोजिशन के रूप में वर्क करने लगे।
Soviets of workers and sailors were established in many cities. अब बहुत सारी सिटीज़ में वर्कर्स के और सेलर्स के ग्रुप्स तैयार हो गए, जैसे कि वाइमर रिपब्लिक को अपोज करने के लिए बहुत सारे ग्रुप्स यहाँ पे जर्मनी में तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए एक फ़ोटो दिया गया है, ये एक रैली का फ़ोटो है जो कि स्पार्टासिस्ट लीग के लोगों ने ऑर्गेनाइज़ की थी। अब इन्होंने किसके अगेंस्ट में ये रैली की होगी? ऑफकोर्स वाइमर रिपब्लिक के लोगों के अगेंस्ट में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे सारे लोग हैं। इनके रैलीज जो है ना ये छोटी मोटी नहीं होती थी, ये बहुत ज़्यादा बड़ी होती थी। In the winter of 1918 और 1919 the streets of Berlin were taken over by the people. Political demonstrations became common. तो यहाँ पे बर्लिन जो है जर्मनी का कैपिटल है, वहाँ पे ये लोग आंदोलन कर रहे हैं, वहाँ पे ये लोग क्या कर रहे हैं, वाइमर रिपब्लिक को अपोज करने की कोशिश कर रहे हैं। Okay, the political atmosphere in Berlin was charged with demands for Soviet style governance. अब बर्लिन में ये सब जो रैलीज़ वगैरह की जा रही हैं बाय स्पार्टासिस्ट लीग, तो ये सब क्यों हो रही है? तो ये रैलीज़ का एक ही मकसद था, ये लोग चाहते थे कि जर्मनी में सोवियत स्टाइल की गवर्नेंस ही फिर से आ जाए। मतलब जैसे कि रशिया में गवर्नमेंट थी पहले, जैसे जर्मनी में पहले गवर्नमेंट थी, ये लोग चाहते थे कि सोवियत स्टाइल की गवर्नमेंट वैसे ही पहले आ जाए, मतलब एक कोई किंग आके यहाँ पे रूल करे। इनके लिए डेमोक्रेसी जो है ना ये बहुत ही नया कंसेप्ट था। ये लोग डेमोक्रेसी को ज़्यादातर एक्सेप्ट इसीलिए नहीं कर पा रहे थे, ये लोग चाहते थे कि पहले जैसी गवर्नमेंट ही यहाँ पे वापस आ जाए। Those who oppose to this such as the socialist, Democrats और Catholics met in Weimar, Weimar to give shape to the democratic republic. अब इस चीज़ को, मतलब ये जो सोवियत स्टाइल की गवर्नमेंट है इसको जो अपोज कर रहे थे, उन्होंने ही मिलके वाइमर में क्या करा था, अपनी एक पार्टी बनाई थी जिसका नाम क्या था, वाइमर रिपब्लिक। ये हमने देखा। अब वाइमर रिपब्लिक में मेनली कौन-कौन से लोग थे, तो ऐसे लोग जो सोशलिस्ट थे, जो सामाजिक थे, जो लोगों की भलाई चाहते थे, जो डेमोक्रेट्स थे, जो मतलब डेमोक्रेसी में बिलीव करते थे, और जो कैथोलिक्स थे, मतलब जो ज़्यादातर कैथोलिक्स, कैथोलिक्स मतलब जो ज़्यादातर हम बोल सकते हैं कि ये क्रिश्चियंस का मेन तरह से ग्रुप होता है जो लोग उसमें बिलीव करते हैं। और ये लोग भी, ये सारे लोग जो हैं ये वाइमर रिपब्लिक के मेंबर्स हुआ करते थे। The Weimar Republic crushed the uprising with the help of a war veterans organization called Free Corps. अब हम देखते हैं कि जर्मनी पे अल्टीमेटली किसका शासन चल रहा था। वर्ल्ड वॉर वन के बाद अगर हम देखें जर्मनी पे किसका शासन चल रहा था, तो वाइमर रिपब्लिक का। अब वाइमर रिपब्लिक के पास पावर थी, वो जो चाहे कर सकती है। तो जब भी ऐसी रैलीज ऑर्गेनाइज होती थी बाय स्पार्टासिस्ट लीग, तो वाइमर रिपब्लिक क्या करता था, उन रैलीज को जाके कंप्रेस कर देता था। मतलब अब वाइमर रिपब्लिक ने इस रैली के केस में क्या किया, इसने फ्री कॉप्स के ऑर्गेनाइजेशन को बुलाया। फ्री कॉप्स मतलब कॉप्स मतलब तो होता है सैनिक, ठीक है, जो आर्मी के लोग हैं। और फ्री कॉप्स मतलब वो फ्री में नहीं मिल रहे हैं। फ्री कॉप्स मतलब यहाँ पे है कि वर्ल्ड वॉर वन के बाद हमने देखा जर्मनी हार गया था, बट जर्मनी के भी कुछ सोल्जर्स होंगे जिन्होंने वर्ल्ड वॉर वन में फ़ाइट किया था। तो ऐसे सोल्जर्स जो वर्ल्ड वॉर वन के बाद भी ज़िंदा रह गए थे उनको बोलते हैं फ्री कॉप्स। तो आ, ये फ्री कॉप्स की मदद से वाइमर रिपब्लिक ने क्या किया, इस रैली को सप्रेस कर दिया, दबा दिया। The anguished Spartacist later founded the Communist Party of Germany. अब ये स्पार्टासिस्ट जो है इनको बहुत ही गुस्सा आ गया, भाई इसने हमारी रैली को कैसे दबा दिया, इसने मतलब सैनिकों को बुला के, फ्री कॉप्स को बुला के हमारी रैली को पूरा बर्बाद कर दिया। तो अब स्पार्टासिस्ट लोगों को भी गुस्सा आ गया, इन्होंने क्या किया, अपनी एक पार्टी बना ली, अपनी एक अपनी एक टीम बना ली और उसका नाम इन्होंने क्या रखा, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जर्मनी। आपने सुना होगा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, है ना, जो बहुत ही फेमस पार्टी है चाइना में, वहाँ पे एक ही पार्टी है। तो वैसे इन्होंने भी अपनी पार्टी बना ली, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जर्मनी। अब ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जर्मनी ये अपोजिशन पार्टी थी। अपोजिशन पार्टी किसके लिए थी ये? वाइमर रिपब्लिक के लिए, ठीक है। Communist and socialist henceforth became irreconcilable enemies and could not make common cause against Hitler. तो कम और सोशलिस्ट जो है ये इरिकॉन्सिलेबल एनिमीज थे किसके? हिटलर के। अब ये दोनों ही हिटलर के एनिमीज थे। सोशलिस्ट को भी हिटलर के रूल्स ज़्यादा पसंद नहीं आए थे, हम देखेंगे आगे ऐसा क्यों। और कम्युनिस्ट जो थे इनको भी हिटलर के ज़्यादा सपोर्ट में ये नहीं रहे। लेकिन क्योंकि ये चाहते अगर कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट, देखिए कम्युनिस्ट कौन थे? स्पार्टासिस्ट लीग वाले। सोशलिस्ट कौन थे? वेमर रिपब्लिक वाले। ये दोनों अगर चाहते तो मिलके हिटलर का विरोध कर सकते थे, पर इन्होंने ऐसा किया नहीं। क्यों? क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे के दुश्मन थे, तो दोनों एक साथ कभी आ ही नहीं पाए। अगर दोनों चाहते तो बड़े आराम से ये हिटलर का विरोध कर सकते थे। Both revolutionaries and militant nationalist craved for radical solution. तो जर्मनी के बहुत सारे लोगों ने क्या किया, बहुत सारे इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को हटाने के लिए बहुत सारे सॉल्यूशंस लाने की कोशिश की। तो ये थी कि जर्मनी में कैसे वर्ल्ड वॉर वन के बाद पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बढ़ गई थी। और वाइमर रिपब्लिक जो है ये लोगों की भलाई के लिए ही बनाई गई थी एक तरह से, बट ये लोगों की भलाई तो तब करेगी ना जब लोगों का सपोर्ट इसको मिलेगा। अगर इसको लोगों का सपोर्ट ही नहीं मिल पा रहा है तो लोगों की भलाई करना तो बहुत दूर की बात है। Political radicalisation was only heightened by the economic crisis of 1923। अब 23 में इकोनॉमिक क्राइसिस आया था जर्मनी में। हमने देखा वर्ल्ड वॉर वन जो है वो कब ख़त्म हुई थी? 1919 में। ठीक है, सीक्वेंस को समझिए, वर्ल्ड वॉर वन 1919 में ख़त्म हुई। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे वाइमर रिपब्लिक एग्जिस्टेंस में आती है। वाइमर रिपब्लिक नाम की एक गवर्नमेंट जर्मनी में आती है। तो 1919 से 1923 तक वाइमर रिपब्लिक ना सब दंगों वंगों में ही लगी रहती है, लोगों का सपोर्ट पाने की कोशिश करती है, बट इसको लोगों का ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिल पाता। 1923 आते आते क्या होता है ना, एक इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाता है जर्मनी में। ये इकोनॉमिक क्राइसिस कैसे आता है वो भी हम देखेंगे। Germany had fought the war largely on loans and had to pay war reparations in gold. अब जर्मनी को ना वर्ल्ड वॉर वन में, वर्ल्ड वॉर वन में ही जर्मनी की हालत बहुत ख़राब हो गई थी। इसको लोन्स ले ले के अपनी जो शस्त्र वगैरह लगते हैं ना, या आर्मी में अ, सैनिकों को लड़ने के लिए ताकत तो चाहिए, तो उस वजह से इसको बहुत सारे लोन्स लेने पड़े थे बाकी के देशों के। अब जो इसने लोन्स उठाए थे जर्मनी ने, वो सब इसको अभी चुकाने की बारी आ गई थी। तो ल-, जर्मनी ने लोन्स चुकाने के लिए, ये लोन्स कैसे चुकाती थी जर्मनी? गोल्ड में। ठीक है, गोल्ड में ये लोन्स चुकाया करती थी। The depleted gold reserves at the time resources were scarce. अब जर्मनी में एक टाइम ऐसा आ गया था जब गोल्ड रिसोर्सेज बहुत ही कम बचे हुए थे। अब जर्मनी अपने लोन्स को वापस चुका नहीं पा रहा था। तो जर्मनी क्या करता है देखते हैं हम। In 1923, Germany refused to pay and the French occupied its leading industrial area Ruhr to claim their coal. अब 1923 में क्या होता है, जर्मनी ने मना कर दिया। क्या मना कर दिया कि भाई देखो अब हम और लोन चुका नहीं पा रहे हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है, हम पूरे कंगाल हो चुके हैं। तो जर्मनी ने बाकी कंट्रीज़ को जिस जिसको लोन चुकाना था सबको बोल दिया, फ्रांस वगैरह को, कि देखो अब हम लोन नहीं चुका पा रहे हैं। तो अब फ्रांस को भी गुस्सा आ गया। फ्रेंच ने मतलब फ्रांस ने क्या किया, जर्मनी का जो इंडस्ट्रियल एरिया था, मेन एरिया था रूर के आसपास का, रूर जो है जर्मनी की एक रिवर है, ठीक है, जर्मनी से फ्लो करती है ये रूर रिवर। तो इसके आसपास ना बहुत सारे कोल के रिजर्व्स थे, कोयला जो होता है उसके रिजर्व्स थे। तो फ्रांस ने ये, ये पूरे एरिया को अपने कब्जे में कर लिया। Germany retaliated with passive resistance and printed paper currency recklessly. अब यहाँ पे क्या हुआ, फ्रांस ने तो जर्मनी के वो कोल वाले एरिया को अपने कब्जे में कर लिया, बट फिर इस पे जर्मनी को भी गुस्सा आया। तो जर्मनी ने क्या किया, जर्मनी ने भी एक एक्शन लिया। क्या एक्शन लिया कि उसने अपने जर्मनी की गवर्नमेंट ने पेपर करेंसी को प्रिंट करना चालू कर दिया। मतलब जर्मनी के पास क्योंकि पैसों की कमी थी, तो उसने क्या किया, अब खुद के ही पैसे हैं तो जितने भी प्रिंट करो क्या फ़र्क पड़ता है ना। तो इसने क्या किया, धड़ाधड़ प्रिंट करना शुरू कर दिया, इसने नोटा प्रिंट करना चालू कर दिया।
With too much printed money in circulation the value of Germany mark fell. अब जैसे इंडिया में रुपीज़ होता है, वैसे जर्मनी में मार्क होता है, अमेरिका में डॉलर होता है, है ना, वैसे जर्मनी में क्या होता है, मार्क। तो इसकी वैल्यू बहुत ही कम होने लगी। अब इंडिया में हम क्या करते हैं, इंडिया में ही नहीं कोई भी कंट्री में हम क्या करते हैं, हम अमेरिका के वन डॉलर से कंपेयर करते हैं सारी चीज़ों को। जैसे इंडिया का रुपीज़ है, जर्मनी का मार्क है, सबको, सारे देशों की जो करेंसी है उसको कंपेयर किससे किया जाता है, डॉलर से। डॉलर से क्यों? क्योंकि अमेरिका जो हम देखते हैं, America is a very powerful nation, तो उसकी जो करेंसी है ना उसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। इंडिया का जो रुपीज़ है वो वन डॉलर के हिसाब से कितना होता है, ऑलमोस्ट और ऑलमोस्ट सिक्सटी टू सेवेंटी rupees, हम सेवेंटी ले लेते हैं, सेवेंटी रुपीज़ के आसपास होता है। मतलब अमेरिका का एक डॉलर यानी कि इंडिया के सत्तर रुपये, ठीक है, ऐसा ये कंपैरिजन है। तो डॉलर कितना ज़्यादा है ये रुपीज़ से, ये आप देख सकते हैं। वैसे ही क्या होता है, वन डॉलर इक्वल टू कुछ तो भी मार्क होगा, जर्मनी का कुछ तो भी मार्क होगा। तो ये मार्क्स कितना था जर्मनी का, ये हम देखते हैं। अब जर्मनी ने क्या किया है, रेकलेसली मतलब धड़ाधड़ इसने नोट प्रिंट करना चालू कर दी है। अब मान लीजिए जर्मनी में एक ब्रेड का टुकड़ा है, ठीक है, लोग वहाँ पे ब्रेड खाते हैं ज़्यादा, तो जर्मनी में एक ब्रेड का टुकड़ा है या एक ब्रेड का पैकेट है, वो पाँच रुपए का मिलता है। कितने का? पाँच रुपए का। वहाँ पे रुपए तो चलते नहीं है, वहाँ पे मार्क चलते हैं, तो पाँच मार्क का एक ब्रेड मिलता है। तो जर्मनी ने क्या किया, धड़ाधड़ नोट प्रिंट करना चालू कर दिया। इसकी वजह से क्या हो गया कि मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसे आने लगे। अब इतने ज़्यादा पैसे आने लगे, लेकिन ब्रेड जितने हैं वो तो उतने ही रहेंगे ना। ब्रेड का जितना प्रोडक्शन हो रहा है वहाँ पे वो तो उतना ही रहा, प्रोडक्शन तो बढ़ा नहीं। तो क्या हो गया कि जर्मनी में ब्रेड की प्राइस ज़्यादा बढ़ने लग गया, क्योंकि सबको दे पाना is not a easy task. तो प्राइजेस चीज़ों के ज़्यादा बढ़ते जाने लग गए। अब जैसे ही प्राइजेस बढ़ने लगे तो एक टाइम पे ब्रेड पाँच रुपये का था, पाँच मार्क का, फिर हुआ कि दस रुपये का आ गया, बढ़ते बढ़ते सौ रुपये का हो गया, फिर दस हज़ार का हो गया, फिर लाख का हो गया। ऐसे ही ब्रेड का जो प्राइस है वो बढ़ते गया, बढ़ते गया, बढ़ते गया। अब यहाँ पे एक बहुत अच्छी फ़ोटो दिखाई गई है, इस फ़ोटो को देखकर हम समझ सकते हैं। ये देखिए, ये एक आदमी है, ये ब्रेड का एक पैकेट लेने के लिए इतने सारे पैसे जमा करके ले आया है। अब ये था जर्मनी के आ, क्या बोलते हैं, एक तरह से मूर्खपने की कीमत, ठीक है। अब जर्मनी ने इतने सारे नोट प्रिंट करना चालू कर दिया, इस वजह से क्या हुआ कि वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्राइजेस हाई होने लगे, चीज़ों के दाम बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लग गए। तो ये एक आदमी इतने ज़्यादा नोट गिन के लाए तब जाके उसको एक ब्रेड का पैकेट मिलता था।
With too much printed printed money in circulation value of German mark fell. अब अप्रैल में हम देखते हैं, अप्रैल में क्या हुआ, ये 1923 की बात है। अप्रैल में एक डॉलर, एक डॉलर की कीमत क्या थी, 24,000 मार्क। जुलाई में आते आते वही एक डॉलर की कीमत क्या हो गई, 3,53,000 मार्क। और अगस्त तक आते आते वही एक डॉलर की कीमत क्या हो गई, फॉर ये कितने हैं, 46,21,000 मार्क। तो ये हम देख रहे हैं कि जर्मनी में मार्क की कीमत जो है वो घटती जा रही है एज़ कंपेयर टू डॉलर, मतलब डॉलर से बहुत ज़्यादा, अ, कम होती जा रही है। नेक्स्ट हम देखते हैं, as the value of mark collapsed prices of goods. हमने देखा कि जैसे जैसे मार्क की वैल्यू, अ, कम होते जा रही है डॉलर के कंपैरिजन में, वैसे वैसे क्या हो रहा है, प्राइजेस जो हैं, वस्तुओं की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। The image of Germans carrying cartloads of currency notes to buy a loaf of bread was widely publicized, evoking worldwide sympathy. अब इसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पे जो इमेजेस हैं लोगों की, अ, एक ब्रेड का टुकड़ा खरीदने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा पब्लिसाइज्ड हो गई और पूरा वर्ल्ड उसको सिंपैथी देने लग गया कि ये क्या कर रहा है जर्मनी। फिर इस, ये जो कंडीशन थी जर्मनी में, इस कंडीशन का एक नेम दिया गया हाइपर इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन मतलब होता है महँगाई, लेकिन जर्मनी में इसका नाम दिया गया हाइपर इन्फ्लेशन, मतलब बहुत ही ज़्यादा महँगाई। एक्चुअली महँगाई तो थी नहीं, बट, अ, अ, ज़्यादा करेंसी प्रिंट करने की वजह से वहाँ पे चीज़ों के दाम बढ़ते जा रहे थे। A situation में प्राइजेस राइज फिनोमिनली हाई। तो ये हाइपर इन्फ्लेशन एक ऐसी सिचुएशन है जब, अ, वस्तुओं की कीमतें, वस्तुओं के प्राइजेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। Eventually Americans intervened and bailed Germany out of the crisis by introducing the Dawes Plan, which reworked the terms of reparation to ease the financial burden on German. Finally यहाँ पे भी क्या करता है, यूएस एंट्री करता है। अमेरिकन्स आते हैं, जर्मनी को उसकी इस प्रॉब्लम से छुड़ाकर बाहर निकालते। कैसे? तो अमेरिकन्स बोलते हैं कि हम एक प्लान इंट्रोड्यूस करते हैं जर्मनी, जर्मनी में, जिसका नाम क्या होगा, डेव्स प्लान। अब ये डेव्स प्लान क्या होता है कि जर्म डेव्स प्लान क्या करता है, it reworked the terms of reparation to ease the financial burden on German. अब जो जर्मनी को बहुत सारे लोन्स चुकाने थे, वो लोन्स जर्मनी पे कम कर दिए। किसने? इस डेव्स प्लान ने एक पूरा ऐसे शेड्यूल बना दिया कि तुम इतना इतना करके देना, थोड़ा थोड़ा करके देना, बट ये सब जो तुम कर रहे हो जर्मनी में, इतना तुमने हाइपर इन्फ्लेशन फैला के रखा है, इस सबको बंद कर दो। तो फाइनली अमेरिका आता है और जर्मनी को इस इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर निकालता है। यहाँ पे भी हम फोटो में देखते हैं homeless man queuing up for a night shelter 1923। यहाँ पे क्यू अप कर रहे हैं वो एक रात सोने के लिए, ठीक है, एक रात के शेल्टर के लिए, एक रात की दीवारों के लिए वो लाइन से खड़े हुए हैं। मतलब ये, अ, हम देख सकते हैं कि जर्मनी में बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लेशन आ चुका था कि लोगों को रहने की भी जगह नहीं मिल पा रही थी।
तो ये सिचुएशन हो गई थी जर्मनी की। इसके आगे का जो पोर्शन है वो हम देखेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियोस में। So if you like the video, अगर आपको सब कुछ समझ आ रहा है तो please, uh, share and subscribe and also let us know in the comment section so that we will be encouraged to make more videos for you. Thank you.